तो आज मुझे बहुत खाने का मन कर रहा था मोमो और मोबर्ग तो मेरे हस्बेन ने बोला कि चलो मैं ओरर करता हूँ तो फिर शाम में मैंने नास्ता किया मोमो और मोबर्ग तो मैंने सोचा बैठे बैठे आप लोग से कुछ बाते भी कर लूँ ऐसे ही काफी दिन से मैंने कु अभी मेरी कोशिश है कि मैं कैसे यूटूब में जादा स्थे ज्यादा वीडियो दे सकूँ कि हर कोई चाहता है कि कुछ अपना इंकम करे एक परसनल मैं भी वही कोशिश करती हूँ लेकिन अभी फिलाल तो मेरी वीडियो कोई उतना पसंद करते हैं नहीं पस और ऐसे भी मैं सोचते रहती हूँ कि शायद मेरी वीडियो सबको पसंद आ जाए तो मुझे भी घर में बैटके बोर्ड ना होना पड़े मैं सबको इंटर्टेइन्मेंट कर पाऊ लेकिन मुझे ट चलो मैं मोमो खा रही हूं तो मैंने मॉमो का एक बना दिया पस मेरे हजबन ऐसे थो मोमो खा लेते हैं लेकिन आज उनको वह ज्यादे स्पाइसी नहीं लगा तो उनने क्या किया जो मॉमो का जो मसाला बचा हुआ था उसमें देके अच्छे से फिर मुझे बोला मुझे एक चीज लेके वह मोमो मोबर को और एक मोमो भी एक्स्ट्रा उपर से डाल के फिर माइनुस डाल के इतना ज्यादा है वी उन्होंने टेस्टी भी बना लिया था जिम मुझे तो मेरा वाला खाया है नहीं जा रहा था मैं बस उनसे बोले जा रहे थी कि उनसे में से दीजिए और मैंने काफी खाया भी उन में से लेके अगर आप लोग कोई मेरा वीडियो देखते है तो आप लोग मुझे प्लीज आइडिया दीजिए कि मैं ऐसा कुछ वीडियो दू जो आप लोग को पसंद आए जिसमें मुझे खुद का फेस शो ना करना पड़े लेकिन मुझे समझ स्ब्सक्राइब मुझे आती नहीं है और ऐसा कुछ मेरा क्रियेटिव है कि मैं कुछ करूं कि अधर क्या कर व्लॉग कि करूं कुछ सम्झ में नहीं आता आप लोग पिलीज मुझे कमेंड करके बताए तो अ मुझे बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी बन जाता है कभी ट्राइब करके देखिएगा घर में आप लोगों को आएगा तो ऐसा मेरे ख्याल से आप लोगों को भी अच्छा लगा क्योंकि जब मुझे अच्छा लगा तो वैसे तो मेरे हजबन को कुछ कुकिंग आता नहीं है लेकिन जब वो कुछ भी चीज में ध्यान देकर करे ना तो वो चीज को ज़रूर परफेक्ट कर जाता है मैंने ये देखा था लास्ट टाइम जब उनको मैंने बोला था कि एक बना दो वाओ कितना टेस्टी लग रहा है मैं इसका अलग से जरूर वीडियो शॉड वीडियो अपलोड करूं मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है और ये मेरा वाला देखिए मैंने सोचा कि कंप्यर करके दिखा दू जड़ा वाला कितना घ्णिटी लग रहा है लेकिन ये भी बहुत टेस्टी था है ये सबका ओमो ऐसे मुढ़ गासी टेस्टी होता है और उनका तो टेस्टी